गाईस क्या आपने कभी ऐसे गाउं के बारे में सुना है जहांके लोग इनसानों को नहीं बलकि कत्पुतलियों को पालते हैं और बहांके स्कूलों में भी कत्पुतलियां ही पढ़ाई करती हैं गाईस ये बात सुनकर आपको थोड़ी अजीव लगी होगी गाईस लेकिन ऐसा होता है गाईस जापान तकनीक के मामले में सबसे आंगे है गाईस संसदानों के लिहाज में काफी प्रगती कर चुके जापान में सब कुछ अच्छा है लेकिन इस देश के गाउं बीरान हो गाईस इस गाउं के पिछले 18 सालों से कोई भी बच्चा नहीं जन्मा गाईस बजा है यहाँ योबाओं की जन्संक्या की करीब करीब खत्म हो जाना गाईस जो गाउं एक बक्त तीन सो लोग से आवाद था बहां आस सिर्फ पुतले ही पुतले दिखाई देते हैं गाईस सुकमी नाम की एक महीला नेवे खुद भी नगोरा की रहने बाली हैं गाईस सबसे पहले उन्हों ने अपने पिता के कपड़े पहनाकार एक पुतली बनाई थी गाईस यह सिर्फ सौक के लिए किया था लेकिन गाउं को गुडियों से बरने के पहले तो उनकी कोई योजना नहीं थी गाईस लेकिन बाद में उन्हों ने इस सौक को अपना मिसन बना लिया गाईस अब गाउं में इंसानों से जादा तो पुतलिया और गुडियों दिखाई देती हैं गाईस जापानी वासे में इसे आदमकत गुडिया को बजू का कहते हैं गाईस और नगोरा में अब बजू का ही राज चलता है गाईस जब यह गाउं आवाद था तब यहां इसकूल भी था जब बच्चे नहीं रहे तो इसकूल भी बंद हो गया गाईस हाला की लोगों को यह कमी ना खले इसके लिए यहां भी बच्चों की जगा पुतलियां और गुडियां बिठाई गई है और टीचर की जगा भी बजू का मौझूद है जो उन्हें पढ़ाते हुए दिखाई देता है गाईस आयोना सुकमी ने नकड़ी अकवार और कपड़े का इस्तमाल करके बजू का बनाए है और इन्हें इंसानों की तरह कपड़े पहना कर प्रॉपर हुमन टचॉप अब दिया है जर्मन फिल्म मेकर फ्रिट्स सुमन ने 2014 में इस गाउं को लेकर एक डॉकुमेंटरी भी बनाई थी गाईस इसी के बाद इसे गुडिया और पुतलियों का गाउ कहा जाने लगा गाईस अब लोग अक्टूबर के पहले रविवार को यहां खास पुतलियों का तेवार देखने आते हैं गाईस आपको इस गाउं के बारे में जानकर कैसा लगा हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताए और ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब करें